Hello friends, welcome to my YouTube channel only pharmacy. आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गाइडलाइन डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है size, shape and other physical attribute of generic tablet and capsule. तो इसमें हम टैबलेट और कैप्सूल के दो main important physical attribute, size and shape, इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उसके अलावा कुछ अदर फिजिकल एट्रीब्यूट्स भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। अभी कोई भी जेनेरिक फार्मूलेशन हो वो फार्मास्यूटिकली एंड थेराप्यूटिकली इक्विवेलेंट होना चाहिए आरएलडी के साथ। आरएलडी मतलब क्या होता है? Reference listed drug. अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, जेनेरिक फार्मूलेशन को रेफरेंस लिस्टेड ड्रग के साथ कंपेयर करेंगे और वो कंपेयर करेंगे दो फिजिकल एट्रीब्यूट्स के बेसिस पे या दो फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे, वो है size एंड Shape. तो जो भी जेनेरिक फार्मूलेशन रहेगा उसका Size या उसका Shape, मतलब उस अगर कोई जेनेरिक टैबलेट हो या कोई जेनेरिक कैप्सूल हो, उसका Size या Shape आरएलडी के जैसा ही होना चाहिए, तभी वो उसमें पेशेंट एक्सेप्टेबिलिटी रहेगी या पेशेंट कॉम्प्लायंस रहेगा। अदरवाइज वहाँ पे पेशेंट कॉम्प्लायंस और पेशेंट एक्सेप्टेबिलिटी नहीं रहेगी। अभी ये जो गाइडलाइन में जो रिकमेंडेशन दिए हैं वो अप्लाई होते हैं एब्रीवेटेड न्यू ड्रग एप्लीकेशन के लिए और उसके कुछ सप्लीमेंटल एडिशनल स्ट्रेंथ के लिए। और इसमें जो ऑलरेडी अप्रूव ए एन डी है, जो ऑलरेडी अप्रूव जेनेरिक ड्रग्स है, जो ऑलरेडी मार्केट में है, उसके लिए गाइडलाइंस एप्लीकेबल नहीं है। पर अगर एजेंसी को ऐसा लगता है कि ये जो ऑलरेडी मार्केटेड ड्रग प्रोडक्ट है उसका कुछ इशू आ रहा है उसके Size या Shape के बेसिस पे, तो जो, जो ए एन डी का होल्डर रहेगा तो उसको नोटिफाई करेंगे। इसके अलावा कुछ ओरल सॉलिड डोसेज फॉर्म है, like chewable tablets, tablet for suspension और solution, orally disintegrating tablets, sublingual tablets, इनके लिए गाइडलाइन एप्लीकेबल नहीं है। अभी ये जो डॉक्यूमेंट निकाला है यूएसएफडीए ने, इसके पीछे भी एक रीज़न है। लाइक 16 मिलियन जो पीपल है यूनाइटेड स्टेट में, उनको डिफिकल्टी इन सॉल्विंग ऐसा प्रॉब्लम है। जो सॉल्विंग में डिफिकल्टी होती है, निगलने में तकलीफ होती है, उसको हम बोलते हैं डिस्फेजिया। तो अराउंड 40% ऑफ अमेरिकन्स में ये प्रॉब्लम है। तो उनमें से जो 8% लोग हैं वो खुद को हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं क्योंकि उन्हें जो प्रिस्क्राइब की हुई मेडिसिन है उनको लेने में तकलीफ होती है। और 4% तो ऐसे लोग हैं जो डायरेक्ट मेडिकेशन की जो थेरेपी है वो डिसकंटिन्यू करते क्योंकि उनको डिफ़िकल्टी होती है सॉल्विंग में। जो टैबलेट या कैप्सूल का Size या Shape रहता है वो किस चीज़ को अफेक्ट करेगा, उसका जो ट्रांजिट रहेगा फैरिंग से और इसोफेगियस से। अगर कोई ज़्यादा ही बड़ी टैबलेट हो या कैप्सूल हो, वो क्या करेगी, वो इंजरी करेगी इसोफेगियल को। और as compare to larger tablet, smaller tablet का जो रहेगा इसोफेगियल ट्रांजिट टाइम कम रहेगा क्योंकि वो जल्दी जाएगी। लार्जर टैबलेट डिफिकल्टी क्रिएट करेगी, थोड़ा बाद में जाएगी। और लार्जर टैबलेट से कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, लाइक पेन हो सकता है इसोफेगस में, इसोफेगस।
जैसे लोकलाइज कंडीशन भी हो सकती है वहाँ पे, नहीं तो पेन, उसके बाद अल्सरेशन, स्ट्रिक्चर, परफोरेशन, ऐसी प्रॉब्लम्स भी वहाँ पे हो सकती है। एक स्टडी की गई थी ओवल Shape टैबलेट के ऊपर। एक टैबलेट थी एट एम एम की, दूसरी टैबलेट थी एलेवन एम एम की। जो एट एम एम की थी उसका जो ट्रांजिट टाइम था वो कम था as compare to eleven M M tablet. बहुत सारे स्टडी में पाया गया कि अगर कोई भी टैबलेट है, अगर उसका size अगर एट एम एम से ज़्यादा है तो वो इसोफेगस को स्टिक करती है। अभी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जाने वाला हूँ, ध्यान से सुनो। अगर आर एल डी का लार्जेस्ट डायमेंशन सेवनटीन एम एम से कम हो तो वहाँ पे जो जेनेरिक प्रोडक्ट रहेगा वो ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए as compare to R L D. For example fourteen M M है डायमेंशन अपने आर एल डी की, तो वहाँ पे जेनेरिक का सिक्सटीन पॉइंट एट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे ये भी चीज़ बताई गई है कि सेवनटीन एम एम से कभी भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हमारा फिफ्टीन है, फिफ्टीन का ट्वेंटी परसेंट देखा जाए तो वो सेवनटीन के आगे ही जाएगा, तो वहाँ पे वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो सेवनटीन से कम ही होना चाहिए और ट्वेंटी परसेंट तक चलता है। और इसका जो वॉल्यूम रहेगा वो फोर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए as compare to R L D. R L D का भी कोई भी वॉल्यूम हो, उस वॉल्यूम के कंपैरिजन में जेनेरिक का जो वॉल्यूम रहेगा वो फोर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अभी दूसरी कंडीशन सुनो, अगर आर एल डी का लार्जेस्ट डायमेंशन सेवनटीन एम एम से ज़्यादा है तो वहाँ पे जेनेरिक प्रोडक्ट का जो डायमेंशन है वो आर एल डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसका डायमेंशन ही नहीं, उसका वॉल्यूम भी आर एल डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अभी यू एस एफ डी ने रिकमेंड किया अगर टैबलेट हो तो उसका जो size है ट्वेंटी टू एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और अगर कैप्सूल है तो उसका जो size है वो डबल जीरो size से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी टैबलेट है, अगर उसका अगर डायमेंशन एट एम एम से कम है तो वहाँ पे मोर फ्लेक्सिबिलिटी हो सकती है। जहाँ पे हमने ट्वेंटी परसेंट बोला था उसमें डेविएशन, वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा भी डेविएशन चल सकता है, ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा भी डायमेंशन चल सकता है अगर वो एट एम एम से कम है तो। क्योंकि एट एम एम से कम है तो वहाँ पे ज़्यादातर इशू नहीं देखा जाता सॉल्विंग। U S F D A ने अपने गाइडेंस डॉक्यूमेंट में Shape के बारे में भी बताया है। अगर ओवल Shape टैबलेट हो तो कंपैरेटिवली लेस टाइम लेती है और लेस ट्रांजिट टाइम लेती है as compare to round shape tablet. और ओवल Shape टैबलेट निगलने में इतना ज़्यादा तकलीफ नहीं होती। अगर राउंड Shape टैबलेट देखें तो उसमें निगलने में थोड़ी तकलीफ हो सकती है। अगर कोई भी टैबलेट है उसका लार्जर क्रॉस सेक्शनल एरिया है तो वहाँ पे ट्रांजिट टाइम ज़्यादा रहेगा और डिफिकल्टी रहेगी सॉल्व करने में as compare to smaller cross sectional area. Size और Shape के अलावा भी कुछ अदर Physical Attributes रहते हैं जिसको कंसिडर करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, like tablet coating, weight, surface area, disintegration time. अगर हेवियर टैबलेट तो उसका ट्रांजिट टाइम जल्दी हो जाएगा, कोटिंग स्मूथ है तो उसका सॉल्विंग जल्दी हो जाएगा।